Hello guys welcome back to the channel और आज हम बात करने वाले हैं इसराइल Adesanya के बारे में। सो Israel Adesanya UFC के middleweight डिवीज़न के champion है। 185 पाउंड का ये डिवीज़न है और इसके champion है Israel Adesanya. Israel Adesanya ने अपना बेल्ट जीता था robertwhittaker को हराकर, जो कि बहुत ही अच्छे ऑसी फाइटर थे, ऑस्ट्रेलियन फाइटर थे वो। और बहुत ही फेमस फाइटर है Israel Adesanya. Kick boxing background से आते हैं वो। उन्होंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन जीते हैं, जैसे किंग ऑफ the ring उन्होंने जीता था 2015 में, और ग्लोरी के वर्ल्ड champion रह चुके हैं। सो बहुत बेहतरीन फाइटर है। न्यूजीलैंड में वो ट्रेन करते हैं सिटी किक बॉक्सिंग जिम में, जो कि बहुत ही फेमस mma जिम है, और 2019 का mma gym of the year भी डिक्लेयर हुआ था। सिटी किक बॉक्सिंग जिम में दूसरे बहुत अच्छे फाइटर हैं अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की, जो कि फेदरवेट डिवीजन के champion हैं। इसके अलावा डैन हुकर, जो कि लाइट वेट डिवीजन के बहुत ही अच्छे फाइटर हैं, वो भी इसी जिम से आते हैं। सो बहुत बेहतरीन जिम है ये, बहुत ही अपकमिंग जिम है। सो UFC में उनका करियर स्टार्ट हुआ 2017 को, जब उन्होंने अपना डेब्यूट किया रॉब, रॉब विल्किंसन के साथ। सो इन्होंने अपना ये फाइट टीकेओ से जीत लिया सेकंड राउंड में। इसके बाद उन्होंने फाइट किया Marvin Vettori, Brad Tavares, Derek Brunson, Anderson Silva, इन सबको भी हरा दिया उन्होंने। एंडरसन सिल्वा के साथ जो उनका फाइट था वो बहुत इमोशनल फाइट था, क्योंकि Adesanya जब छोटे थे तो अप-, एंडरसन सिल्वा को अपना हीरो मानते थे, और एंडरसन सिल्वा के साथ वही केज में फाइट करना उनके लिए बहुत ही मतलब बहुत अच्छा और बहुत बड़ा मोमेंट था उनके लाइफ का। उस फाइट के लिए fight of the night bonus भी मिला उनको। 5 राउंड का ये फाइट था सिल्वा के साथ और बहुत ही अच्छा एंटरटेनिंग फाइट था। इसके बाद उन्होंने केल्विन गैस्टेलम के साथ फाइट किया UFC के middleweight डिवीजन के इंटरिम चैंपियनशिप के लिए। केविन गैस्टेलम के साथ ये fight of the year contender था उनका। 5 राउंड का ये फाइट था और कोई भी फाइटर ने टीके और नॉकआउट नहीं कर पाया, लेकिन बहुत बेहतरीन फाइट था। इस फाइट में फर्स्ट टाइम Adesanya का एंटी रेसलिंग जो एंटी रेसलिंग टेक्निक है, मतलब टेक डाउन डिफेंस टेक्निक्स है, वो दिखा। देखिए Adesanya जो है वो बहुत ही लंबे फाइटर है, 6 फीट 4 इंच है उनका हाइट और रीच 80 इंचेस है। किक बॉक्सिंग बैकग्राउंड से आते हैं, सो इसलिए उनका रेसलिंग उतना अच्छा नहीं था, ऐसा सब जन सोचते थे। और केविन गैस्टेलम का तो रेसलिंग बहुत बेहतरीन है, लेकिन इस फाइट में जब गैस्टेलम के साथ उन्होंने फाइट किया तो उन्होंने गैस्टेलम का बहुत सारा टेक डाउन बहुत ही बेहतरीन तरीके से रोका। सो उनका जो वेल राउंडेड स्किल था टेक डाउन डिफेंस का, स्ट्राइकिंग का, किकिंग का, सब कुछ देखने को मिला इस फाइट में। इस फाइट के लिए उन्हें fight of the night bonus भी मिला। फिर इसके बाद उन्होंने robertwhittaker के साथ फाइट किया 2019 में। robertwhittaker को उन्होंने हरा दिया सेकेंड राउंड में और बन गए वो अनडिस्प्यूटेड UFC middleweight champion. आज तक वो UFC में अनडिफीटेड हैं।
आठ बार फाइट कर चुके हैं। उनका लास्ट फाइट था योएल रोमेरो के साथ, जो कि मार्च 2020 में हुआ था UFC 248 में। उस फाइट में बहुत जन का एक्सपेक्टेशन था कि बहुत एंटरटेनिंग और एग्रेसिव फाइट होगा, क्योंकि दोनों बहुत ही अच्छे स्ट्राइकर्स हैं, रोमेरो भी और Adesanya भी। लेकिन फाइट उतना अच्छा नहीं हुआ, बहुत बोरिंग फाइट था। सो इस फाइट के कारण उन्हें बहुत क्रिटिसिज्म भी मिला। अभी फ्यूचर में जाके जॉन जोन्स और Adesanya का जो फाइट है, ये बहुत ही एंटिसिपेटेड क्लैश है। दोनों ने इंटरेस्ट दिखाया है इस फाइट में, और जॉन जोन्स भी बोलते हैं कि मुझे फाइट करना है Adesanya के साथ, और Adesanya भी बोलते हैं मुझे भी जॉन जोन्स के साथ फाइट करना है। कॉनर खबीब इन दोनों को छोड़ने के बाद अगर कोई बहुत ही एकदम अच्छा मैचअप है UFC का, जो कि बहुत पैसा कमा के देगा UFC को, वो यही फाइट है Jon Jones versus Israel Adesanya का। मोस्ट प्रोबेबली ये फाइट 2021 या 2022 में होगा। सो अच्छा फाइट होना चाहिए। Adesanya का जो mma रिकॉर्ड है वो 19 विन्स है और 0 लॉसेस है। इस 19 में से 8 उन्होंने UFC में जीता था, 8 विन्स और 0 लॉसेस है उनका UFC का करियर। सो बहुत अच्छे फाइटर हैं और इन पे मेरी नज़र बनी रहेगी, और इनका जब फाइट होगा तो मैं एक्सटेंसिवली कवर भी करूँगा इनको। सो या होपफुली आप लोग को ये वीडियो पसंद आया और thank you and peace out.